क्या आप भी चाहते हैं अपने घर में बहुत ही आसानी से और बहुत ही टेस्टी खाना बनाना? तो सब्सक्राइब करें Dadisa ke kitchen से और सीखें नई नई रेसिपीज़। हरी पत्ती की सब्ज़ी बच्चे देखते ही मना कर देते हैं कि हम नहीं खाएँगे, लेकिन आज मैं ऐसी पूड़ी बनाने जा रही हूँ जो बच्चे बहुत ही इंजॉय करके खाएँगे और बार बार कहेंगे कि ऐसी पूड़ी बनाओ। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है 200 ग्राम पालक और इसे अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब हम डाल देंगे इसे ग्राइंडर जार में। आप चाहें तो इसे बारीक कट करके भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसमें टाइम लगता है और कई बार ऐसा होता है हम लेडीज़ के पास में इतना टाइम नहीं होता है। तो आप देख सकते हैं पालक की डंडियाँ भी डाली है मैंने इसके अंदर। और अब हम डाल देंगे इसमें अच्छे से धुला हुआ हरा धनिया। हरी पत्ती की सब्ज़ी जब भी यूज़ करें उसे बहुत अच्छे से धोएँ। हरा धनिया हमने डाल दिया है। इसके बाद में हम डालेंगे इसके अंदर हरी मिर्च। यहाँ पे दो हरी मिर्च के बराबर डाली है। यहाँ पे मैंने एक बड़ी ली थी, इसलिए एक ही डाली है। अदरक डाल दी है साथ में और नमक डाला है। आप देख सकते हैं नमक मैं हमेशा सेंधा नमक ही यूज़ करती हूँ। आधा चम्मच जीरा डाल रही हूँ। कवर कर देंगे इसे और अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं। आपने देखा होगा जब भी मैं रेसिपी शेयर करती हूँ तो उसमें सेंधा नमक ही यूज़ करती हूँ। इससे बीपी कंट्रोल रहता है और ये देखिए इसे ग्राइंड कर लिया है हमने। अब इसे कर देते हैं साइड में और ले लेते हैं एक बॉल। अब इसमें डाल देंगे हम दो कप आटा। तो आटा हमने डाल दिया है और इसके बाद में हल्का सा बीच में इस तरह से गैप कर लेंगे और जो हमने पालक ग्राइंड किया है वो डाल देंगे इसके अंदर। अच्छे से निकाल देंगे और इसके बाद में सबसे ज़रूरी बात यह है कि जब आप आटा लगाएँ तो पहले पानी ना डालें। हल्का सा देखिए नमक डाल रहे हैं हम, बहुत ज़्यादा नहीं डाल रहे हैं। साथ में डाल देंगे थोड़ी सी लाल मिर्च, आधे चम्मच से भी थोड़ी कम है, हींग डाल देंगे और भुना हुआ ज़ीरा आधा चम्मच और साथ में डाल देंगे एक चौथाई चम्मच इतना गरम मसाला। बस इन सबको अच्छे से मिक्स करके और डो तैयार करना है। आप पानी बिल्कुल भी ना डालें। जब हम मिक्स करेंगे और अगर आटा बिल्कुल अच्छे से तैयार हो जाता है तो पानी की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आटा हमें बहुत ज़्यादा सख्त नहीं लगाना है और बहुत लूज़ भी नहीं लगाना है। बिल्कुल जैसी हम कढ़ाई की पूड़ी निकालते हैं उतना ही लगाना है। हल्का सा तेल लगा देंगे, ये देखिए, ताकि इस पर फिनिशिंग आ जाएगी अच्छे से और पूड़ियाँ बहुत अच्छी बनेगी। तो ये देखिए, बहुत ही जल्दी से आटा बहुत स्मूथ हो जाएगा और सुबह वैसे ही हमें बहुत भागदौड़ रहती है। एक बार आटा लगाने के बाद में हमें रेस्ट देने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है इसे, क्योंकि ये काफ़ी स्मूथ है। इसको इस तरह से हम थोड़ा सा पोर्शन निकाल लेंगे और इसकी छोटी छोटी सी लोइयाँ निकाल देंगे। ये देखिए, जिस तरह से हम पूड़ियाँ बनाते हैं बस उसी तरह से निकालनी है। बहुत ही जल्दी से बन जाती है। ये देखिए, अभी हम आधा आटे की पूड़ियाँ बना रहे हैं तो पहले इसको अच्छे से इस तरह से फिनिशिंग करके और जल्दी से तैयार कर लेते हैं। बस अब हम करेंगे इसे बेलना स्टार्ट। तो बस हल्का सा ऑयल लगा देंगे हम यहाँ पे चकले पे और बेलन पे।
और बिल्कुल छोटी साइज़ की पूड़ियाँ बना के तैयार कर लेंगे, बहुत बड़ी साइज़ की नहीं बनानी है, छोटी छोटी ही पूड़ियाँ बनानी है। और यकीन मानिए ये पूड़ियाँ बहुत टेस्टी लगती हैं, चाहे आप पूड़ी को ऐसे ही खाएं, दही के साथ खाएं, अचार के साथ खाएं, बच्चे सॉस के साथ में भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगती हैं। तो ये देखिए, और बनती भी बहुत जल्दी है। तो बस इस तरह से तैयार कर लेनी है पूड़ियों को। और आप देख सकते हैं काफ़ी पूड़ियाँ हमने तैयार कर ली हैं। ऑयल हमारा गर्म है तो जल्दी से डाल के और अच्छे से फ्राई कर लेते हैं इन्हें। इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है कि जब भी आप पूड़ियों को तलें उस टाइम में जो ऑयल है वो बहुत अच्छा गर्म होना चाहिए। जब ऑयल अच्छा गर्म होगा तभी आपकी पूड़ियाँ कचौरी के जैसे फूल जाएगी। ये देखिए, जब भी आप घर में रेगुलर भी पूड़ी बनाते हैं या ऐसे ही आप पालक की पूड़ी बनाएं तब भी इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि ऑयल बहुत अच्छे से गर्म कर लें। देखिए बहुत अच्छे से पूड़ियाँ फूल जाएगी और बहुत टेस्टी लगेगी। बच्चे भी बहुत एंजॉय करके खाते हैं जब उन्हें कचौरी की जैसी पूड़ियाँ मिलती हैं। हम जब भी कहीं पिकनिक जाते हैं या ऐसा कोई प्लान बनाते हैं बाहर जाने का तो इस तरह से पालक की पूड़ियाँ ज़रूर बनाते हैं। हेल्दी भी है और साथ में बच्चे बहुत एंजॉय करते हैं इसे और उन्हें बिल्कुल मालूम नहीं पड़ता है कि ये पूड़ी पालक की है। तो ये देखिए कचौरी की जैसी पूड़ियाँ बनके तैयार है और बाकी की भी पूरी को हम इसी तरह से तल लेंगे। बस ध्यान ये रखना है कि आपको ऑयल को बहुत अच्छे से गर्म होने देना है। एक बार पूरी निकालने के बाद में भी ऑयल को अच्छा गर्म होने दें और फिर दूसरी बार पूरी डालें तलने के लिए। तो बस तैयार है हमारी पूरी बनके और इसे हम सर्व करेंगे दही के साथ। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं, अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स हमें ज़रूर भेजें। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक करें और साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।